चलिए आज बनाते हैं मुँह में डालते ही घुल जाने वाले केसर पेड़ा की रेसिपी। इसे बनाना बहुत ही आसान है। केवल तीन चीज़ों के साथ ये केसर पेड़ा बनकर तैयार हो जाता है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। केसर पेड़ा बनाने के लिए मैंने यहाँ एक चौथाई कप दूध ले लिया है। इसमें आधा कप चीनी डालेंगे। इसे अच्छे से मिला देंगे। अभी हमने गैस शुरू नहीं की है। इसमें हम चुटकी भर केसर डालेंगे और अच्छे कलर के लिए थोड़ा सा food colour भी डालेंगे। ये ऑप्शनल है, आपको पसंद हो तो food colour डालिए या फिर आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। अभी हम इसे अच्छे से मिला देंगे और इंडक्शन को ऑन करेंगे। इस मिश्रण को हल्का गुनगुना होने देंगे। अभी ये मिश्रण हल्का गुनगुना हो चुका है। इसी समय हम इसमें दो कप Milk powder डालेंगे। एक बात का ध्यान रखिए, दूध ज़्यादा गर्म होने के बाद Milk powder नहीं डालें, वरना इसमें गुठलियाँ हो सकती हैं। अभी हम इसे मीडियम फ्लेम पर तीन से चार मिनट अच्छे से पका लेंगे। जब ये मिश्रण पैन को छोड़ने लगे, तब तक हमें इसे पकाना है। तीन से चार मिनट पूरे हो चुके हैं। देखिए, ये मिश्रण अच्छे से पक चुका है और ये पैन को छोड़ने लगा है, एकदम डो की तरह लग रहा है। इसी समय हमें गैस बंद करना है। इस मिश्रण को हल्का ठंडा होने देना है। इसे हाथों से थोड़ा सा चिकना इसे करना है। अभी हम इस मिश्रण को बटर पेपर पर निकालेंगे और इसे रोटी की तरह हमें बेल लेना है। देखिए, मैंने इसे इस तरह से थोड़ा मोटा सा बेल लिया है। इसके ऊपर थोड़े से बारीक कटे हुए बादाम और थोड़े पिस्ते डाले हैं। बेलन से मैं इसे हल्का सा बेल लेती हूँ ताकि ये सारे ड्राई फ्रूट्स इसके ऊपर अच्छे से चिपक जाए। अभी हम इसे पाँच मिनट के लिए हल्का सा सेट होने देंगे। पाँच मिनट सेट होने के बाद हम इसे किसी कटोरी या फिर कुकी कटर की मदद से कट कर लेंगे। आपको छोटे या बड़े जिस भी आकार में ये पेड़े बनाना हो, आप उस तरह से इसे बना सकते हैं। मैंने एक छोटी सी डिब्बी ली है, इसी से मैं इन पेड़ों को कट करूँगी। देखिए, मैंने सारे पेड़े कट कर लिए हैं। अभी हम इसे पंद्रह मिनट के लिए फ्रीज में सेट होने के लिए रखेंगे। आप चाहे तो फ्रिज में सेट होने के बाद भी इसे कट कर सकते हैं। पंद्रह मिनट पूरे हो चुके हैं। चलिए इन पेड़ों को अभी प्लेट में निकाल लेते हैं। सुपर सॉफ्ट केसर पेड़ा बन के तैयार है। ये पेड़े बहुत ही सॉफ्ट बनते हैं और खाने में भी इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा होता है। इस रक्षाबंधन पर आप भी इसी तरह से केसर पेड़ा बनाइए, खाइए, एंजॉय कीजिए। आप इन पेड़ों को फ्रिज में रख के पूरे एक सप्ताह तक खा सकते हैं। चलिए मैं आपको इस पेड़े को तोड़कर दिखाती हूँ कि ये कितना सॉफ्ट बना है। देखिए, ये बहुत ही आसानी से टूट रहा है। इसे देखकर आप समझ ही गए होंगे कि ये कितना सॉफ्ट बना है। मुंह में डालते ही ये पेड़ा घुल जाता है, इतना सॉफ्ट ये बनता है। आप भी इस तरह से केसर पेड़ा बनाइए, खाइए, एंजॉय कीजिए। और आपको ये रेसिपी कैसी लगी है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर आपको आज की ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए। इस वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिए, सुरक्षित रहिए। नमस्ते।